Allahabad high court ने mathura के vrindavan में ठाकुर bankeybiharimandir corridor बनाने की सरकारी योजना को हरी झंडी दे दी है। कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकार कानूनी प्रक्रिया के तहत दर्शन प्रभावित किए बगैर अपने धन से ये दायित्व पूरा करे। मंदिर के बैंक खाते में जमा 262.50 करोड़ रुपए को न छुआ जाए। मंदिर प्रबंधन में भी हस्तक्षेप न हो। कोर्ट ने मंदिर प्रबंधन से भी कहा कि किसी भी श्रद्धालु को दर्शन करने से न रोकें। जिला प्रशासन को आदेश का पालन सुनिश्चित कर 31 जनवरी 2024 को अपनी रिपोर्ट पेश करनी होगी। कोर्ट ने इस मामले में 8 नवंबर को सुनवाई पूरी होने के बाद फैसला सुरक्षित रख लिया था। इलाहाबाद उच्च न्यायालय द्वारा vrindavan में bankeybihari corridor के निर्माण को मंजूरी देने के फैसले पर भाजपा सांसद हेमा मालिनी ने कहा, हमें खुशी है कि ये फैसला आया और अब corridor बनेगा। जो श्रद्धालु यहां पहुंचेंगे वे सुविधापूर्ण तरीके से दर्शन कर सकेंगे। इससे पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा।
रास्ता साफ हो गया तो क्या कहना है, हमें तो खुशी होती है कि इतना अच्छा काम हो गया है। अभी corridor बनेगा और इतना रास्ता साफ हो जाएगा और अभी भक्तजन जितने भी आएंगे बांके बिहारी देखने का और अच्छी तरह से कंफर्टेबली एक दर्शन हो सकता है और बहुत सुंदर भी होगा, बहुत खूबसूरत होगा। और जिसको कुछ ऐसा सोच रही थी उनका क्या होगा, सबका अच्छा ही होगा, सबका भला होगा।
इस तरह की और भी न्यूज़ अपडेट्स जानने के लिए नवभारत को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।